ओम्स्याद्दे आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर भगवानो वाच तपस्या हमारे जीवन की स्रेश्ति स्थिती को प्राप्ट कराती है तपस्या से सभी समस्याइन अस्थो जाती है और तपस्या के लिए ये आवस्थक है कि हमारा मन श्यांत रहे उसकी स्थीड आख से दस थोस पर मिनट हो जैसी देव यूग में हमारे मन की स्थीड थी तब मन को सेकिंड में कंट्रोल करना बहुत इजी हो जाएगा बाबा कहते आए हैं एक सेकिंड में मन को स्टोप कर दो और फिर जहां चाहे जैसे चाहें जिस स्थीड में चाहें और जब तक चाहें अपनी मन बुद्धी को इस्थिर कर सकें यही सर्व स्थीड इस्थिड है यही बहुत पावर्फुल इस्थिड है इसको प्राप्त वही कर सकेंगे जिनोंने विश्तार को सार में समेखने की जादूगड़ी प्राप्त की होगी यह जादूगड़ी कहें या इसे ग्यान का बल कहें स्वमान का बल कहें जिनात्माओं के पास ग्रामा का संपूर्म ज्यान है उनको उस ज्यान में निश्चे है और उस ज्यान की पॉइंट्स की वो बहुत तक्तिस करते हैं दीरे दीरे उनका चित स्वियांत हो जाता है ऐसे ही जो स्वमान ढारी है और बहुत ऐसरी दीपन का ब्यास करते हैं उनकी भी ये इस्थिती बन जाती है तो हमें विश्चार को सार में समेकना है एक तो बहुत ज्यान देना है कि संगम युक के वर्तमान समय में हमें कामधंदों का विश्चार नहीं करना है अगर आपको करना भी है तो आपको ऐसा मैनेजमेंट कर देना चाहिए इस्थापे के काम दूसरे संभालें आप साक्सिवाव से उपर से देखें ताकि कामधंदों का बोज उनकी समस्याएं और चिंताएं आपके मन को उल्जन में न ले आएं चोकि ये समय बहुत किंती है न धन काम आएगा न जन कुछ काम नहीं आएगा काम आएंगे अपने पुन्य अपनी स्थिति अपना बाबा इसलिए विश्थार को कम करते चलें कईयों का बिनकाम दंदे ही मन का विश्थार बहुत है व्याद सोचते हैं ये वो आत्माएं हैं जिनोंने अपना जीवन पर चिंतन में एगसा ब्वेस में तेरी मेरी में व्यतीत किया है अब इससे भी मुक्त होंगे तो देरे धीरे मन चान की स्थिती में आता जाएगा तब याद रखें जो लोग दूसरों को देखने में लगे हुए हैं जिनका चित एगसा ब्वेस की अगनी से जल रहा है जो दूसरों को गिराना चाहते हैं जिनके विचार बहुत छोते हैं जिनमें लेने की भावना है जो दूसरों की लूट का सोट करते हैं देना बिलकुल नहीं जनते उनका चित कभी एकागर नहीं होगा उनके इन कर्मों की सजा अब उनको यह मिलेगी कि उनका मन बहुत भागेगा जो उनको बेचेम करेगा इसलिए विस्तार को सार में समेचने का अंतिम चांग सामने है चोकि इसमें बहुत समय लगता है कई साल लगते हैं और अगर अब भी कोई अपनी स्थिती को स्रेष्ट बनाने की सुरुआत नहीं करेगा तो वो कभी नहीं कर पाएंगे इसलिए आइए आज बार-बार विस्तार को सार में समेचने के लिए निराकार इस्थिती का अभ्यास करें मैं चमकते हुई मनी निराकार देमानों है ही नहीं और मैं परंपवित्र हूं बहुत सक्ती साली हूं सारा दिन याभ्यास ओम संदी